आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ बोला है कि which of the following is correct, इनमें से कौन सा करेक्ट है। तो देखो एक एक करके देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि Buna S is a thermosetting and synthetic polymer, तो ये स्टेटमेंट आपकी क्या है, रॉन्ग है, क्योंकि अगर मैं ब्यूना एस की बात करूँ तो बेसिकली ब्यूना एस आपका क्या होता है, एक इलास्टोमर होता है। ये आपका क्या होता है, इलास्टोमर होता है, थर्मोसेटिंग पॉलीमर नहीं होता, तो यानी कि ये रॉन्ग हुआ। सेकंड कह रहा है Buna is a natural polymer, तो ये भी रॉन्ग है, क्योंकि ब्यूना एन क्या होता है आपका सिंथेटिक है, ये आपका क्या होता है, सिंथेटिक पॉलीमर होता है, तो ये भी हमारा रॉन्ग हुआ। अब हमसे थर्ड पूछ रहा है कि neoprene is used to manufacture the buckets, तो अगर हम बात करें यहाँ पे कि इस स्टेटमेंट की, तो बेसिकली ये भी आपका रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि जो बकेट्स बनती है आपकी वो किससे बनती है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन से, ठीक है। यहाँ पे जो आपका यूज होता है वो क्या होता है, हाई डेंसिटी पॉलीथीन्स में यूज होता है, तो हमारा ये इसके काम आता है। अब आपको फोर्थ ऑप्शन कह रहा है कि जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये आपकी यूज होती है किसमें, फॉर्मेशन ऑफ ब्यूनाइन में, तो ये जो स्टेटमेंट है हमारा ये करेक्ट है। अब ये स्टेटमेंट हमारा कैसे करेक्ट है, देखो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे किसकी, ब्यूना एन की, तो देखो ब्यूना एन में क्या होता है आपके, अगर मैं पॉलीमर्स की बात करूं या मोनोमर्स की बात करूं तो हमारा एक तो होता है यहाँ पे ब्यूटा डाइइन, एक आपका क्या होता है यहाँ पे ब्यूटा, इस तरीके से ब्यूटा डाइइन होता है, और आपका जो दूसरा होता है वो आपका क्या होता है यहाँ पे अक्राइलोनाइट्राइल, यानी C H two double bond C H and यहाँ पे हमारा सी एन, ठीक है। अब जब भी यहाँ पे हमारा पॉलीमर बनता है, ब्यूना एन की अगर मैं बात करूं तो ये आपका कैसे बनता है, यहाँ पे हमारा को पॉलीमराइजेशन रिएक्शन होता है in presence of peroxide and heat, ठीक है। ये आपका इस तरीके से हुआ, हम इस रिएक्शन को लिखते हैं, यहाँ पे देख लेंगे, नीचे लिख देते हैं। तो देखो इसमें क्या होता है, हम एन नंबर्स ऑफ ब्यूटाडाइन लेते हैं, C H two double bond C H, यहाँ पे हमारा सी एच है, देन डबल बॉन्ड आपका सी एच टू, प्लस क्या लेते हैं एन नंबर ऑफ अक्राइलोनाइट्राइल, तो C H two double bond C H और ये आपका सी एन है। जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं किसकी प्रेजेंस में, परऑक्साइड की प्रेजेंस में कराते हैं और इसको हीट करते हैं, ये को पॉलीमराइजेशन रिएक्शन है, तो यहाँ पे हमें प्रोडक्ट क्या मिलता है इस तरीके से, C H two C H double bond C H, यहाँ पे आपका सी एच टू, देन ये वाला आपका क्या होगा इस तरीके से C H two C H और यहाँ आपका सी एन। तो ये हमारा बन गया पॉलीमर जो आपका क्या है, ब्यूना एन। अब यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे हमने देखा कि हमारा परऑक्साइड यूज होता है, तो बेसिकली जो परऑक्साइड होता है ये आपका जो एच टू ओ टू है, देखो ये क्या करता है, ये जो H two O two O two होता है ये हमारा डिकम्पोज कर जाता है इस तरीके से, ऑक्सीजन प्लस आपका वाटर में, ठीक है। और ये जो, तो यही आपकी क्या होती है, नेसेंट ऑक्सीजन, ये आपकी क्या होती है, नेसेंट ऑक्सीजन होती है, ठीक है। और ये जो आपका होता है काफ़ी अनस्टेबल होता है and tend to react with anything, जो भी इसके कॉन्टेक्ट में आता है उसके साथ ये रिएक्ट कर जाता है। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट बोली थी नेसेंट ऑक्सीजन, तो वो करेक्ट है बिकॉज वो आपका किस फॉर्म में यूज हो रहा है, परऑक्साइड के फॉर्म में यहाँ पे यूज हो रहा है। तो हमने देखा क्योंकि परऑक्साइड जो होता है वो आपका क्या देता है, नेसेंट ऑक्सीजन डिकम्पोज करके और आपको इस तरीके से वाटर देता है। तो आपकी स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट हुई यहाँ पे, फोर्थ स्टेटमेंट करेक्ट हो गई। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।